आज हम सेवपूरी बनाएंगे सेवपूरी के लिए हमें हरी चटनी, लसुन की चटनी और मिठी सूंट चटनी की जरुरत पड़ती है आपको ये रेशिपी चाहिए तो दिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है इसमें आप चेक कर सकते हैं एक कप मेस आलू लिया है आलू को बॉयल करके मेस कर लिया है ये एक बावल में डालेंगे हाप कप बारिक चप प्याज डालेंगे वन फो टीस्पूर नमक मीक्स कर लेंगे आलू और प्याज को मीक्स कर लिया है अभी सेव पूरी बनाएंगे सेव पूरी की पूरी को डीस में रखेंगे आलू और प्याज का मिसरण उपर रखेंगे एक एक चमच जितना आलू प्याज का मिसरण पूरी के उपर रखेंगे बार एक चुप टमाटर रखेंगे उपर हरी चटने डालेंगे लसुन की चटने डालेंगे चटने अपने टेस्ट के हिसाब से डालनी है मेठी चटने डालेंगे हरी चटने और लसुन की चटने वन एक टीस्पून जितनी डाल सकते है और बीठी चटने एक टीस्पून जितनी उपर सेव डालेंगे तली वई चना डालेंगे हरा धन्या मुंग फली डालेंगे उपर इसके उपर आप मसाला सिंग भी डाल सकते हैं चाट मसाला उपर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा निम्बू का रस डालेंगे सेव पूरी रेडी है झालेंगे